हेलो बच्चों तो आज हम कक्षा 11 के भौतिक विज्ञान विषय के अध्याय मात्रक एवं मापन अर्थात यूनिट एंड मेजरमेंट के पार्ट टेन वीडियो को शुरू कर रहे हैं। तो आज इस वीडियो में हम इस अध्याय के सारांश अर्थात समरी को समझेंगे, अर्थात जो कुछ भी हमने इस अध्याय में समझा है उसको संक्षेप में समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले इस अध्याय की शुरुआत में मैंने आपको पार्ट वन वीडियो में समझाया था कि भौतिक राशि या फिजिकल क्वांटिटी किसे कहते हैं, और ये मैंने आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझाया था, जैसे लंबाई, यानी आपको एक मीटर कपड़ा चाहिए तो आप इस लंबाई को समझाने के लिए आप दो चीज़ों का यूज़ करते हैं, यानी कि एक तो उसकी क्वांटिटी, जैसे किसी को एक चाहिए होगा, किसी को दो, यानी कि एक तो क्वांटिटी यानी एक, दूसरा एक मीटर, मीटर का मतलब है उसकी यूनिट, उसका मात्रक। तो हम ये समझ गए थे कि भौतिक राशियाँ वे राशि होती है जिसको आप समझाने के लिए आपको दो चीज़ों की ज़रूरत होगी। एक तो आपको उसकी क्वांटिटी बताने के लिए एक न्यूमेरिकल वैल्यू चाहिए होगी और एक ये जो मीटर है यानी कि उसका मात्रक चाहिए होगा, क्योंकि वो आपको ये बताएगा कि आपको क्या चाहिए, आपको लंबाई मतलब कपड़ा चाहिए तो वो लंबाई में चाहिए, या आपको सब्जी चाहिए तो वो लंबाई में तो नहीं मिलेगी, जो सब्जी चाहिए होगी वो वज़न में मिलेगी यानी द्रव्यमान में मिलेगी। तो ये उसके बारे में आपको ये बताता है। तो हमने फिर मात्रक के बारे में समझा था कि यूनिट्स, इसको डिफाइन करने की कोशिश की थी कि एक्चुअली में ये होती क्या है, मात्रक होता क्या है किसी भी राशि का। जैसे एक मीटर हमने कहा तो वो लंबाई का मात्रक है, तो उस चीज़ को हम हमने ये समझाया था कि हमने किसी भी भौतिक राशि को नापने के लिए उसका एक निश्चित परिमाण को हमने मानक माना और उसको हम कुछ नाम दे देते हैं जिसको हम मात्रक कहते हैं। जैसे हमने एक मीटर कहा तो एक मीटर को हमने एक डिस्टेंस ले ली कि हाँ ये डिस्टेंस का है, तो हमने एक मीटर इतने को कहा। अगर इतने को कहा तो फिर हमने उसको एक मानक मान लिया कि अब से एक मीटर इतना होगा, और फिर हमने उसको और चीज़ों से भी डिफाइन किया कि एक मीटर सौ सेंटीमीटर होता है, इन इन चीज़ों से हमने डिफाइन किया, तो हम इसको मात्रक कहते हैं। इसके बाद हमने दो राशियों के बारे में समझा था, फिर मूल मात्रक और व्युत्पन्न मात्रक के बारे में समझा था। तो दो राशियाँ होती हैं, एक होती है मूल राशियाँ जो एक दूसरे से पूरी तरीके से स्वतंत्र होती हैं, जैसे अगर आप चाल बराबर दूरी बटे समय देखें तो दूरी और समय होती है वो एक दूसरे से बिल्कुल भी रिलेट रिलेटेड नहीं होती हैं, जो बिल्कुल स्वतंत्र हों एक दूसरे से वो मूल राशियाँ होती हैं, और उनके जो मात्रक होते हैं वो मूल मात्रक होते हैं। इन्हीं राशियों के माध्यम से आप कुछ दूसरी राशियों को समझाते हैं इन मूल राशियों के संयोजन द्वारा, तो उनको व्युत्पन्न राशि कहते हैं, और इन्हीं व्युत्पन्न राशियों के मात्रकों को हम कहते हैं व्युत्पन्न मात्रक, क्योंकि ये डिराइव्ड हुए होते हैं। तो डिराइव्ड होने का मतलब ये है कि किसी और से आए होते हैं, इसीलिए आप इसको डिराइव्ड यूनिट्स कहते हैं। उसके बाद हमने एक इंटरेस्टिंग सी चीज़ पढ़ी थी, मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति। हमने सीखा था कि जगह जगह विश्व भर में किस किस चीज़ को कैसे कैसे प्रोनाउंस करते हैं यानी बोलते हैं। जैसे सेमी ग्राम सेकंड पद्धति, C G S system, foot pound second, F P S और एम के एस सिस्टम हमने सीखा था। तो ये जो तीन प्रचलित विधियाँ थी इनके आधार पर और इस मीटर किलोग्राम सेकंड पद्धति का जो एक एक्सटेंशन था, विस्तार था, वो हमारे पास एस आई पद्धति के रूप में था।
तो इस एसआई पद्धति इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ़ यूनिट्स के बारे में हमने थोड़ा समझा था, जो विश्व भर में प्रचलित है कि आप वहाँ पर पूरे विश्व में अगर आप लंबाई कहेंगे तो उसका मात्रक आप क्या लेंगे? तो उसके आधार पर फिर हमने सात मूल राशियों को समझाया था, जिनके सात मूल मात्रक होते हैं और वो कुछ इस तरीके से था। इनके ये तरफ़ मूल मात्रक हो गए और ये हमारी मूल राशियाँ हो गई। ठीक है तो आप इनको ध्यान रखेंगे हमेशा क्योंकि ये आपकी व्युत्पन्न राशियों में भी सबसे ज़्यादा यूज़ होंगी। इसके बाद हमने इन मूल राशियों के अलावा दो पूरक राशियों के बारे में समझा था और उनके पूरक मात्रकों के बारे में, क्योंकि आप इन मूल राशियों में कहीं पर भी कोण का ज़िक्र नहीं हुआ तो उन कोण को समझा, किसी भी राशि जो कोण से रिलेटेड हो उसको समझाने के लिए हम इन दो पूरक मात्रकों का यूज़ करते हैं, क्योंकि ये कोण से ही रिलेटेड होती है। सबसे पहले थी समतलीय कोण डी थीटा तो याद कीजिए क्या होता है डी थीटा, थोड़ा वीडियो को पॉज कीजिए। तो डी थीटा हमारे पास ऐसा था कि अगर हमारे पास कोई भी कण यहाँ से यहाँ जाता है तो वो डी थीटा एंगल ऐसे घूम जाता है, यानी कि यहाँ से यहाँ पर जाने में यहाँ से यहाँ तो ये डी थीटा घूम गया। तो उसको आप एक कोण से समझा सकते हैं डी थीटा कि वृत्त के चाप की लंबाई बटे वृत्त की त्रिज्या, क्योंकि चाप से वो उधर मूव किया यहाँ से यहाँ, तो इसीलिए आप चाप से समझाते हैं। इसका मात्रक क्या होता है? रेडियन। इसी तरीके से हमने ओमेगा को समझाया था, यानी डी ओमेगा यानी घनकोण सॉलिड एंगल। तो ये ये था कि जैसे अगर आप एक बिंदु से प्रकाश जा रहा हो तो वो ऐसे क्षेत्र में आगे बढ़ता है, यानी गोलीय पृष्ठ के रूप में, जैसे यहाँ पे ये इतने क्षेत्र में आ रहा है तो आप क्षेत्रफल के रूप में उसको समझाते हैं कि ये जो डी ओमेगा होता है ये डी ए यानी जितने क्षेत्रफल में वो पड़ा, ये वाला आपके पास डी ए है और अपॉन आर स्क्वायर यानी त्रिज्या का स्क्वायर। फिर आपने ये सीखा था कि इसका जो मात्रक होता है उसे उसे आप स्टेरेडियन कहते हैं, यानी कि एस आर से आप डिफाइन करते हैं। तो ये हमने पूरक मात्रकों के बारे में सीखा था। इसके बाद पार्ट टू वीडियो में हमने सीखा था सार्थक अंक के बारे में कि सार्थक अंक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे आप पढ़ के बाद, पढ़ने के बाद आप ज़्यादा अच्छे से समझ गए होंगे। तो किसी भी भौतिक राशि को अगर आप यथार्थतापूर्वक यानी स्पष्ट रूप से व्यक्त करना चाहें तो जो आप यूज़ करते हैं अंक, जितने अंक आप यूज़ करते हैं उनको आप सार्थक अंक कहते हैं। और सार्थक अंकों को यूज़ करना इसलिए भी ज़रूरी होता है कि आप अच्छे से स्पष्ट रूप से आप अपने ऑब्जर्वेशन को जो भी आपने मापा है उसको व्यक्त कर सकें, वो भ्रामक ना लगे, उसको स्पष्ट करने के लिए कि कितने विभेदन तक, परिशुद्धता और यथार्थतापूर्वक, तो कितने विभेदन तक वो नापा गया है। जो घनत्व वाला एग्जाम्पल मैंने आपको दिया था इसमें पार्ट टू वीडियो में। तो इससे, इसके बाद हमने इसके कुछ नियम देखे थे कि आप सार्थक अंकों की संख्या कैसे ज्ञात करते हैं। तो पहली चीज़ जो मैंने आपको समझाई थी कि अगर मात्रक बदल जाता है तो सार्थक अंकों की संख्या नहीं बदलती। जैसे मैंने आपको लंबाई का एग्जाम्पल दिया था कि चाहे सेंटीमीटर में हो, मीटर हो, मिलीमीटर हो, माइक्रोमीटर हो, अगर एक ही लंबाई को मैंने चेंज किया है चारों में तो वो सेम रहती है, यानी कि चारों पद्धतियों में मात्रक बदल जाए कोई बात नहीं, पर सार्थक अंक सेम रहते हैं। इसको हमने कुछ नियमों से समझा था। जैसे इस वाली संख्या में ये कोई लंबाई है सेंटीमीटर में, तो इसमें जितने भी या किसी भी संख्या में जितने भी अशून्य अंक होते हैं, जो शून्य ना हो, वो सार्थक अंक होते हैं। जैसे टू थ्री एट तीनों के तीनों सार्थक अंक हैं। ऐसे ही हमने ये देखा था कि जैसे अगर आप दशमलव बिंदु की स्थिति का ध्यान रखें, तो इसमें अगर ये जो शून्य होंगे, ये अशून्य अंकों के बीच होंगे तो ये भी सार्थक अंक होंगे। तो यहाँ पे ये जो तीन, ज़ीरो, पाँच और एक के बीच में आ रहे हैं, ये भी सार्थक अंक हो जाएँगे, यानी कि आपके पास यहाँ पे पाँच सार्थक अंक होंगे। फिर हमने इसको देखा था कि जैसे ये एक लंबाई है, इसमें दशमलव के पहले, इसका नियम अभी अभी हम समझेंगे, लेकिन दशमलव के बाद अगर ये जो ज़ीरो हो या शून्य हो, वो अगर किसी अशून्य अंकों के बीच ना आए हों तो वो भी सार्थक अंक नहीं होते हैं, जो ये दाईं ओर के शून्य होते हैं, इनकी बात हम कर रहे थे। तो ये भी अगर वो किन्हीं अशून्य अंकों के बीच में ना हो तो वो सार्थक अंक नहीं होते हैं। उसके बाद जैसे अगर कोई दशमलव रहित संख्या हो, जैसे कि ये इसमें भी दशमलव नहीं है, इसमें भी दशमलव नहीं है, तो अगर इनमें दशमलव नहीं है तो जो लास्ट के शून्य होते हैं, जैसे इसमें लास्ट का शून्य है दो, इसमें एक है, तो ये सार्थक अंक नहीं होंगे। तो ये आप ध्यान रखेंगे, जैसे इसमें दो सार्थक अंक है, लास्ट का शून्य सार्थक अंक नहीं है दोनों, इसमें आपके पास टू थ्री ज़ीरो एट सार्थक अंक है, लेकिन लास्ट का ज़ीरो सार्थक अंक नहीं है क्योंकि दशमलव नहीं है। अगर दशमलव होता तो लास्ट के अंक सार्थक अंक होते, जैसे कि इस वाले में है कि अगर आपके पास दशमलव होता है तो जो अंतिम शून्य होते हैं अशून्य अंक के बाद वाले, वो भी सार्थक अंक होते हैं। तो यहाँ पे चार हो जाएंगे आपके पास सार्थक अंक, क्योंकि छः से पहले वाला ज़ीरो तो सार्थक अंक इस नियम के अकॉर्डिंग नहीं होगा। इसके बाद हमने एक और चीज़ सीखी थी कि अगर किसी भी माप में दस की घात दस होता है या दस की घात दस का रूप वाला होता है, यानी दस की घात कुछ भी हो प्लस में, वो सार्थक अंक नहीं होता है क्योंकि वो परिमाण की कोटि के लिए यूज़ होता है। एक और चीज़ जो मैं आपको पिछली वाली स्लाइड में कह रही थी, जैसे ये था तो दशमलव के बाईं ओर, जैसे ये पूरी की पूरी संख्या एक से छोटी है क्योंकि ज़ीरो पॉइंट समथिंग है, तो ये दो एक से जो छोटी है तो दशमलव की जो पहले का शून्य है, यानी कि बाईं ओर का शून्य है, वो किसी भी ऐसे अशून्य अंक के बीच नहीं आया तो वो सार्थक अंक नहीं होगा, तभी वो एक से छोटा है, तो उसको आप सार्थक अंक में नहीं लेंगे। तो ये हमने पार्ट टू वीडियो में सीखा था। इसके बाद हमने पार्ट थ्री वीडियो में सार्थक अंकों से संबंधित अंकीय संक्रियाओं के नियम समझे थे कि आप गुणा या भाग कभी भी दो संख्याओं को करते हो, जैसे कि हमने घनत्व वाला एग्जाम्पल लिया था, यहाँ पर हम भाग कर रहे हैं इस पूरी संख्या को इससे, तो जो भी आपका परिणाम आएगा, तो हमारा जैसे परिणाम इतना आया, तो आप इसे ऐसे ही नहीं लिख सकते क्योंकि आप इसको थोड़ा स्पष्ट रूप से लिखेंगे। आप इसका परिशुद्धता स्पष्ट करने के लिए आप इसमें इसका एक तो पूर्णांकन करेंगे और सार्थक अंकों के रूप में इसे लिखेंगे। तो आप इसे किस तरीके से लिखेंगे, यानी कि आप इस परिणाम को इस रूप में लिखेंगे जितने कि आपके पास ये मूल संख्याएं थी, उसमें पूरी संख्या में जितने की सबसे कम सार्थक अंक जिसमें होंगे, जैसे इसमें सार्थक अंकों की संख्या कम है, इसमें चार सार्थक अंक है, इसमें तीन है, तो आप परि, परिणाम में भी सबसे कम सार्थक अंक वाली संख्या के जितने सार्थक अंक रखेंगे, यानी कि इसमें तीन है तो आप इसमें भी तीन रखेंगे, यानी कि इतना। लेकिन अब जब आप छोड़ रहे हैं बाकियों को तो उसके अकॉर्डिंग आप पूर्णांकन करेंगे, तो ये आठ पाँच से बड़ा है, तो ये जो इससे पहले वाला अंक है उसको एक अंक की वृद्धि कर देगा, यानी वन पॉइंट सिक्स नाइन हो जाएगा आपके पास।
ठीक है, ऐसी गुणा में भी होगा। ऐसी हमने योग और अंतर में देखा था, जैसे आप इन सारी संख्याओं को जोड़ते हैं, इन तीन संख्याओं को, तो जब आप इन्हें जोड़ेंगे तो आंसर ये आएगा। लेकिन अगर आप इसको परिशुद्धता स्पष्ट करें इसकी, तो आप किस तरीके से लिखेंगे कि जितनी ये जो मूल संख्याएँ थी इनमें दशमलव के बाद सबसे कम जिसमें सार्थक अंक हो, तो वो 2.6 मीटर में, क्योंकि दशमलव के बाद केवल एक सार्थक अंक है, तो आप इसमें भी दशमलव के बाद एक सार्थक अंक रखेंगे, यानी कि 24.4 रखेंगे। और यहाँ पे पूर्णांकन नहीं करते हैं, योग और अंतर में पूर्णांकन नहीं किया जाता है, ये आप याद रखेंगे। फिर हमने पूर्णांकन के नियमों को समझा था पार्ट फोर वीडियो में, जो हमने पिछली स्लाइड में भी देखा। तो इसमें हमने ये देखा था कि जैसे अगर आप किसी भी संख्या में ये जो अंडरलाइन वाले वर्ड होंगे उनको हम छोड़ना चाहेंगे, जैसे तो अगर आप इस छः को छोड़ रहे हैं तो छः पाँच से बड़ा होता है तो वो अपने पहले वाले में एक की वृद्धि कर देगा, यानी कि चार को पाँच बना देगा तो टू पॉइंट सेवन फाइव आ जाएगा। अगर वो जो आप छोड़ रहे होंगे उपेक्षणीय अंक होगा, अगर वो पाँच से छोटा होगा तो यानी तीन है जैसे, तो आप अंडरलाइन वाला वर्ड है जिसे आप छोड़ रहे हैं तो तीन पाँच से छोटा है, इससे वो अपने पहले वाले को अपरिवर्तित रखेगा, उसमें कोई वृद्धि नहीं करेगा या उसको कम भी नहीं करेगा, तो वो टू पॉइंट सेवन फोर लिखा जाएगा। अब जैसे आपके पास कोई अंक जिसे आप छोड़ रहे हैं वो पाँच के बराबर हो, पाँच से छोटा हो बड़ा हो देख लिया, लेकिन उसके बराबर हो, तो आप जब उसके बराबर होगा तो उससे पहले देखेंगे, अगर वो सम है तो सम होगा तो उसको वैसे ही रखेंगे, लेकिन अगर वो विषम हुआ, जैसे यहाँ के केस में पाँच से पहले विषम संख्या है तीन, तो आप उसको एक बढ़ा देंगे, यानी कि आप टू पॉइंट सेवन फोर लिख देंगे, उसको एक बढ़ा के यहाँ पे चार आ जाएगा। इन चारों का ध्यान रखेंगे आप बस पूर्णांकन करते हुए। अब हम पार्ट फाइव वीडियो में हमने ये सीखा था कि मापन से संबंधित विभिन्न प्रकार की त्रुटियाँ क्या होती हैं, तो इसमें हमने त्रुटियों के प्रकार सीखे थे, जैसे निरपेक्ष त्रुटि, एब्सोल्यूट एरर, यानी जो आपका वास्तविक मान होता है और जो आपने मापित मान था, उन दोनों का जो अंतर था वो आपके पास एब्सोल्यूट एरर था, यानी डेल एक्स था। इसको आप, इससे आप एक चीज़ इस तरीके से परिणाम को लिख सकते थे कि x plus minus del x, यानी कि वास्तविक जो आपका मापित मान होगा वो एक्स प्लस डेल एक्स और एक्स माइनस डेल एक्स के बीच में होगा, इन दोनों के बीच में आपका कहीं ना कहीं ऑब्जर्व्ड वैल्यू होगी जो आपने मान मापा होगा। इसके बाद हमने आपेक्षिक त्रुटि को समझा था। आपेक्षिक त्रुटि यानी कि जो निरपेक्ष त्रुटि है और वास्तविक मान, ये कैपिटल एक्स वास्तविक मान था जो आपको पता है कि यही है, जो किसी पेंसिल की लंबाई है उस पर लिखी है, तो उसका जो अनुपात होगा वो आपेक्षिक त्रुटि थी। और प्रतिशत त्रुटि, अगर आप इसी त्रुटि को यानी आपेक्षिक त्रुटि को अगर प्रतिशत में चेंज कर दें, गुणा सौ कर दें, तो वो प्रतिशत त्रुटि आपकी बन जाएगी। यहाँ पे हमने एक और चीज़ समझी थी कि अंकीय संक्रियाओं में आप अनिश्चितता या त्रुटि कैसे निर्धारित करेंगे। जैसे गुणा में मैंने आपको आयताकार शीट के लिए लंबाई और चौड़ाई दी थी और फिर हमने क्षेत्रफल निकाला था इसका। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, इसको जो आपके पास निरपेक्ष त्रुटि होगी उस निरपेक्ष त्रुटि को आप प्रतिशत त्रुटि में चेंज करेंगे। तो आपने कर लिया, ये मैंने आपको सिखाया था कि किस तरीके से आप कर सकते हैं, पार्ट फाइव वीडियो में सीखा था हमने।
उसके बाद हम इस प्रतिशत त्रुटि जब हमने ये निकाल ली तो अब हम इन दोनों को गुणा कर देंगे, एल और बी को। तो आपने जब इनको गुणा किया तो इसकी गुणा इससे कर दी, लेकिन इन दोनों को जो ये निरपेक्ष त्रुटि थी उनको जोड़ दिया, इस तरीके से लिख दिया। उसके बाद क्योंकि ये 1.6 परसेंट है, परसेंट में है, तो उसको वापस से हमने निरपेक्ष त्रुटि में निकाल लिया सेंटीमीटर स्क्वायर में। ये भी मैंने आपको सिखाया था कि आप ये किस तरीके से करते हैं। अब यहाँ पे हम ये 2.6 है तो 2.6 को हम अगर लिखना चाहें तो हम इसका पूर्णांकन करके इस छः को छोड़ेंगे तो छः पाँच से बड़ा है, वो एक की वृद्धि कर देगा दो में तो तीन हो जाएगा। यानी कि आपके पास जो त्रुटि है वो तीन हो जाएगी। बस आपको इस तरीके से गुणा में त्रुटि निकालनी थी। ऐसे ही हमने योग में देखी थी कि जैसे एल वन और एल टू को आपने जोड़ना था तो आपने सीधे सीधे ये जो नंबर थे प्लस माइनस से पहले उनको जोड़ देना था, यानी sixteen point two, ten point one, तो जोड़ दिया और ये प्लस माइनस की जगह प्लस माइनस और इसको और इसको भी जोड़ दिया जो आपके पास निरपेक्ष त्रुटि थी। जब अगर यहाँ पे माइनस का चिन्ह होता तो आप इसको इसमें से माइनस कर देते, लेकिन इसको इसको वापस से जोड़ देते क्योंकि वो साइन चेंज हो जाता है। तो ये भी मैंने आपको पार्ट फाइव वीडियो में समझाया था। भागफल में त्रुटि में मैंने आपको ये समझाया था, जैसे आपके पास कोई भी एक फॉर्मूला होता है तो बस आपको दोनों साइड लॉग लेना होता है और लॉग लेने के बाद ये दोनों साइड हमने ले रखा था और कैसे लिया था मैंने ये आपको समझाया था और उसके बाद इसका अवकलन कर देना था आपने, यानी डिफ्रेंशिएशन। तो डिफ्रेंशिएशन के बाद जो आपके पास टर्म आनी थी वो आपेक्षिक त्रुटि के टर्म्स में थी और अगर इसका प्रतिशत त्रुटि निकालना होता तो आप इसे गुणा सौ भी कर देते, बाईं तरफ भी और दाईं तरफ भी। इसके बाद हमने भौतिक राशियों की विमाओं के बारे में समझा था। ये हमने पार्ट सिक्स वीडियो में समझा था कि डायमेंशंस ऑफ फिजिकल क्वांटिटी। तो हमने ये सीखा था कि भौतिक राशियों की विमाएँ वो बता, ये हमें ये बताती हैं कि उस भौतिक राशि की प्रकृति क्या है, यानी कि उस भौतिक राशि में मूल राशियों की कितनी विमाएँ निहित है, ये हमें ये भौतिक राशि की विमा बता रही थी। तो हमने सात मूल राशियों की विमाएँ देखी थी, इसमें से ये तीन सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और विद्युत धारा भी, लेकिन इन तीनों का हम इतना यूज़ नहीं करते, पर आपको पता होना चाहिए कि ये क्या है। इसके बाद हमने विमीय सूत्र निकालना सीखा था, तो ये भी हमने पार्ट सिक्स वीडियो में सीखा था। ये हम थोड़ा सा समझ भी लेते हैं हमने कैसे सीखा था। जैसे कार्य की विमा के लिए मैंने आपको कहा था कि आपको एक फॉर्मूला पता होना चाहिए उस राशि का, तो कार्य बराबर बल गुणा विस्थापन होता है। अब यहाँ पे बल की, वैसे आपको जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको बल की भी याद हो जाएगी, लेकिन अगर आपको बल की याद नहीं है तो आपके बल के लिए फॉर्मूला पता होना चाहिए। तो आप द्रव्यमान का एम होता है, लेकिन त्वरण की भी पता होनी चाहिए। तो त्वरण का फॉर्मूले से त्वरण बराबर वेग बटे समय और वेग के फॉर्मूले से विस्थापन बटे समय। तो थोड़ा लंबा प्रोसेस है, लेकिन प्रैक्टिस करने के बाद आपको याद रहेगा ये। तो वेग की पहले हम निकाल लेते हैं एल टी माइनस वन और फिर इसको यहाँ रख के त्वरण की निकाल लेते हैं। अब जब हमारी त्वरण की निकल गई तो बल की निकल सकती है। तो द्रव्यमान गुणा त्वरण, द्रव्यमान एम और इसकी एल टी माइनस टू। तो जब हमारे पास बल की निकल गई तो हमने कार्य में लगा दिया, तो हमारे पास M L T minus two और एल आ जाएगी। तो इसको गुणा करके M L square T minus two आ जाएगा। तो ये कार्य की आपके पास विमा आ जाएगी। तो आप प्रैक्टिस कीजिए, आपको एकदम से याद होने लग जाएंगी।
इसके बाद हमने विमीय विश्लेषण एवं इसके अनुप्रयोगों को समझा था पार्ट सेवन वीडियो में। तो इसमें हमने एक सिद्धांत का यूज़ किया था, वो था विमाओं की समघातता का सिद्धांत। यानी कि वो केवल वो राशियाँ आपकी जोड़ी जाएँगी, घटाई जाएँगी, जिनकी विमाएँ सेम होंगी। तो इसका यूज़ करके हमने अनुप्रयोगों को समझा था। जैसे पहला अनुप्रयोग था समीकरणों की विमीय संगति की जाँच करना, कि कैसे हम समीकरणों की विमीय रूप से जाँच कर सकते हैं। तो इसका यूज़ हम करेंगे, इसी सिद्धांत का यूज़ हमने करा था यहाँ पे। जैसे एग्ज़ाम्पल के लिए ई बराबर एम सी स्क्वायर है, ये आइंस्टाइन का समीकरण होता है ऊर्जा के लिए। तो जो ई है वो ऊर्जा है, एम द्रव्यमान है और सी प्रकाश की चाल है, ये चीज़ें हैं। तो अब यहाँ पे हमने ये यूज़ करना था, हम ये देखना चाहते हैं कि ये विमीय रूप से सही है कि नहीं। तो क्योंकि अगर ये राइट साइड लेफ़्ट साइड में जाएगी तो वो घटाने में चल जाएगी, यानी माइनस में चले जाएगी। तो यानी आप घटा रहे होंगे तो इसका मतलब हर एक पद की विमा सेम होगी। तो आप ई की विमा चेक करेंगे, ई की विमा वही होगी जो कार्य की होती है, यानी ऊर्जा और कार्य की दोनों की सेम होती है। तो ये आ जाएगी जो मैंने आपको अभी निकालनी भी सिखाई। अब एम सी स्क्वायर की विमा चेक करते हैं, तो एम की विमा क्योंकि एम होगी, क्योंकि कैपिटल एम, और सी आपके पास एल टी माइनस वन और ये स्क्वायर, जब हम इसे खोलेंगे तो हमारे पास ये आ जाएगा। अब ये दोनों विमाएँ क्योंकि सेम है तो ये हमारे पास विमीय रूप से सही समीकरण है। वैसे ये यथार्थ रूप से भी सही है। विमीय रूप से सही होने का मतलब ये है कि केवल विमीय संगति की जांच हुई है, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वो यथार्थ रूप से भी सही हो। इसीलिए हम कहते हैं विमीय संगति की जांच। बस आप ये याद रखिएगा कि ये मैंने आपको वैसे बताया भी था पार्ट सेवन वीडियो में। उसके बाद हमने पार्ट एट वीडियो में विभिन्न भौतिक राशियों के मध्य संबंध व्युत्पन्न करना सीखा था। तो ये हम कब कर सकते हैं? जब हमें पता हो कि एक भौतिक राशि किन किन भौतिक राशियों पर निर्भर है। अगर हमें ये पता हो तो हम इसको प्रोपोर्शनैलिटी का साइन लगा के इस तरीके से विभिन्न घातों के रूप में लिख सकते थे। फिर हम यहाँ पे बराबर का चिन्ह लगाएंगे, कांस्टेंट लिखेंगे। अब हमें विमाओं की समघातता का सिद्धांत यूज़ करना था। हर एक पद की विमाएँ सेम होंगी तो हम एक्स वाई जेड का मान निकालेंगे और फिर इसी समीकरण में रखकर हम ये कह सकते हैं कि अब हमारे पास रिलेशन आ गया, यानी कि हमने वो संबंध व्युत्पन्न कर चुका होता। ठीक है, तो ये हमने इसके एग्जाम्पल से इसको समझा था। अब इसके बाद हमने पार्ट नाइन वीडियो में भौतिक राशियों के मात्रकों को एक मात्रक पद्धति से दूसरी मात्रक पद्धति में बदलना सीखा था। इसके लिए हमने देखा था कि हम इस चीज़ का यूज़ करते हैं, एन यू यानी नंबर ऑफ़ यूनिट्स कितनी है, उसी से हमने एक पद्धति और दूसरी पद्धति को बराबर किया था। जैसे मैंने आपको ये होमवर्क में भी दिया था वैसे, तो जैसे एक न्यूटन को डाइन में जैसे हम परिवर्तित करते हैं तो न्यूटन एम के एस पद्धति में होता है किलोग्राम मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ये बल का मात्रक होता है। ऐसी डाइन भी बल का मात्रक होता है, लेकिन ये सेंटीमीटर सी जी एस पद्धति में होता है। तो अब आपको इस न्यूटन से डाइन में चेंज करना था, तो आपको यही फॉर्मूला लिखना था। अब आपके इसके बाद आपने एम की जगह, क्योंकि एन वन तो आपको पता है एक, लेकिन आपको एन टू नहीं पता कि कितना डाइन आएगा आपके पास, तो वो एन टू ही निकालना था आपने। तो यहाँ पे एम वन की जगह किलोग्राम, मीटर की जगह एल वन की जगह मीटर, सेकंड की जगह टी वन की जगह सेकंड, ऐसी यहाँ ग्राम, सेंटीमीटर, सेकंड ये सब लिखने के बाद आपने इस तरीके से इस पूरे को सॉल्व करके एन टू की वैल्यू आ जाती है, यानी आपको पता चल जाता है कि कितने डाइन आपका आंसर आ रहा है। इसके बाद हमने किसी समीकरण में नियतांकों या चरों की विमाएँ ज्ञात करना सीखा था। ये भी हमने पार्ट नाइन वीडियो में सीखा था। ये भी हम विमाओं की समघातता के सिद्धांत का उपयोग करके करते हैं। इसमें हमने, मैंने आपको एक होमवर्क क्वेश्चन दिया था, इसी में हमने ये देखा था कि जैसे आपको ए और बी नियतांक हैं, उनकी विमाएँ निकालनी है, तो ये दो पद जोड़े जा रहे हैं तो इनकी विमाएँ सेम होंगी, तो हमने इनकी विमाएँ सेम कर दी। पी दाब होता है, दाब बराबर बल बट्टे क्षेत्रफल होता है, तो वहाँ से दाब की विमा निकल जाएगी। तो दाब की विमा हमने ये लिख दी, ए की विमा हमें निकालनी है और वी स्क्वायर वी आयतन है, तो हमने एल क्यूब लिख दिया, आय लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई। अब जब हम इसे आगे सॉल्व करते हैं तो हमारे पास ए की विमा आपके पास इतनी आ जाती है। जब आप उसको आगे पूरा इस एल को एल की घात छः को सॉल्व करके उधर ले जाते हैं तो आपके पास ए की विमा आ गई। ऐसी इसकी विमा, ये जो बी है इसकी विमा भी आएगी कि ये घटाए जा रहे हैं तो दोनों की विमाएँ सेम होंगी। तो वी की विमा तो आयतन है यानी कि एल क्यूब हो जाएगी। तो यहाँ से हमारे पास ए और बी दोनों की विमाएँ निकल जाती हैं। तो हमने इस सिद्धांत का उपयोग करके ये निकाला है। तो ये चीज़ें हमने पार्ट नाइन वीडियो में सीखी थी। तो ये सारी चीज़ें हमने इस अध्याय में सीखी हैं। आप अच्छे से इन सभी की प्रैक्टिस कीजिएगा ताकि आप अच्छे से इसको हल कर सके सारे सवालों को और आपको कुछ चीज़ें याद भी हो जाएँ। और अगली जो, जो चीज़ आपके लिए है वो आपके लिए क्विज़ है, या जहाँ पे आप देखेंगे कि आपको कितना अच्छे से आता है। अभी के लिए थैंक यू.